आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Blood with corpuscles और plasma is absent in cockroach as. पूछा गया है कि ब्लड जिसमें corpuscles नहीं होते हैं और plasma भी नहीं होता है, ये ऐसा कॉकरोचेस में क्यों पाया जाता है? तो मोस्टली कॉकरोचेस का ब्लड अगर देखें तो उनको हम लोग हेमोलिम्फ के नाम से जानते हैं और ये हेमोलिम्फ जो है ये वाइट फ्लूइड कहा जाता है। और इस वाइट फ्लूइड को अगर देखें तो मोस्टली इसी से कॉकरोचेस जो है वो अपना फूड या फिर जो ऑक्सीजन होता है वो गैदर कर लेते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि ऑक्सीजन के लिए अलग मैकेनिज्म होता है। सिर्फ फूड जो है और Defense यानी जो कि हमारे डब्ल्यू बी सीज होते हैं वो कॉकरोचेस में हेमोलिम्फ हिसाब से काम कर लेते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे corpuscles जो कि हमारे बॉडी में हीमोग्लोबिन होता है वो एब्सेंट पाया जाता है इन द cockroach. तो चलिए देखते हैं कि कौन सा यहाँ पे रीजन होता है। तो फर्स्ट है diffusion of gases takes place through integument, लेकिन इंटेगुमेंट्स के थ्रू यहाँ पे कॉकरोचेस में गैसियस एक्सचेंज नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है कि gaseous exchange of gases occur through trachea, और ट्रैकिया और स्पाइराकल्स का अगर बात करें तो यही दोनों ऑर्गन्स cockroach में होते हैं जो कि गैसियस एक्सचेंज में हेल्प करते हैं। इसलिए हमारा सेकेंड ऑप्शन करेक्ट है, जिसकी वजह से कॉकरोचेस में हेमोलिम्फ यानी जो यहाँ पे corpuscles और जो plasma होता है वो एब्सेंट होने से भी चल जाता है। उसके बाद बोला गया है insect does not require oxygen, लेकिन ऐसा नहीं है। और नेक्स्ट है कि blood only carries respiratory gases, तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे रेस्पिरेटरी पिगमेंट का अगर बात करें तो रेस्पिरेटरी पिगमेंट जो है वो कॉकरोचेस में एब्सेंट होता है, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन को ही टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।